मैं आज आप लोगों को गुर्दे से संबंधित बीमारियों के बारे में पताऊंगा गुर्दे की जो बीमारियां होती है वो दो तरह के होती है एक टेंप्रेरी गुर्दे की खराबी होती है एक पर्मानेंट गुर्दे की खराबी होती है जो temporary गुर्दे की खराबी होती है वो ज्यादा तर कारण हमारे देश में infection, पानी की कमी या कई दवाईयों का reaction होता है उसकी वज़े से होता है अगर इस भीमारी में मरीज ज्यादा गंभीर होता है अगर उसको समय से अस्पताल ले जाया जाए और उसका जो कारण है गुर्दे खरावी का सही इलाज किया जाए तो ये गुर्दे पूर्ण रूप से ठीक हो जाते हैं दूसरे गुर्दे की खराबी होती जिसको हम पर्मानेंट गुर्दा फेलोर कहते हैं या क्रॉनिक किड्नी डिजीज बोलते हैं क्रॉनिक किड्नी डिजीज के जो महत्तपूर्ण खारण है डायबेटीज, ब्लड पिशर, क्रॉनिक ग्लोमरो नेफराइटीज, जन्मजाद बीमारियां और हमारे देश में कई इंडिजिनेस मेडिसिन, देशी मेडिसिन जो लोग खाते रहते हैं या पेन किलर खाते हैं उससे हो जाती है परमानेंट, जो किड्णी खराब होती है, जिसको हम क्रॉनिक किड्णी डिजीज बोलते हैं वो पांच स्टेजेज में होती है, स्टेज 1 तो स्टेज 5 जब पेशेंट स्टेज 5 या अंतिम स्टेज में पहुंचता है तब हमें गुर्दा का रिप्लेस्मेंट ट्रीटमेंट करना पड़ता है सुरू की जो चार स्टेजेज होती हैं उसमें हम अपनी बीमारी का अगर सही समय से अपनी सुगर का ठीक से इलाज करें ब्लड पिशर का करें इलाज और नीमित रूप से कंट्रोल करके अपनी दवाणिया खाएं तो हम एक स्वस्त जीवन लंबे समय तक मेडिसिन से खाके जी सकते हैं